Hello guys this is Jatin and welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों, जो आज की वीडियो होने वाली है वो आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। मेरे पास ना भाई काफ़ी कमेंट आ रहे थे यार lpu के बारे में, काफ़ी टाइम हो गया lpu के बारे में कोई वीडियो नहीं बनाई, तो काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि यार भाई lpu के बारे में बताओ, एडमिशन ले ले, वर्थ है या नहीं। तो देखो मैंने ना काफ़ी वीडियो बना रखी है lpu के ऊपर, पुरानी MBA से रिलेटेड भी बना रखी है, CSC से रिलेटेड भी बना रखी है। आप एक बार वो ज़रूर चेक कर लेना। इस वीडियो के बाद में मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, तो वो एक बार ज़रूर चेक कर लेना। अभी की वीडियो में मैं मेनली pros and cons बताने वाला हूँ lpu में कि अगर आपको एडमिशन लेना है तो क्या क्या रीजंस हो सकते हैं यहाँ पे एडमिशन लेने के और ना लेने के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं, तो वो सब चीज़ें इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलो बिना किसी टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम प्रोज की बात करने वाले हैं, lpu के क्या क्या प्रोज है, क्या क्या एडवांटेजेस है, आपको क्यों एडमिशन लेना चाहिए। तो देखो फर्स्ट जो एडवांटेज, जो इनका मेन एडवांटेज आ जाता है वो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर आ जाता है। भाई काफी बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है lpu का, आपने देखा ही होगा पिक्स वगैरह में, ये मैंने पिक भी अटैच कर दिया, इसमें भी देख लेना। 600 एकड़ में भाई lpu का इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि काफी बड़ा है। तो भाई पहला पॉइंट तो हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर। अब जो lpu का दूसरा एडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है इनका स्पोर्ट्स। भाई इनका स्पोर्ट्स काफी स्ट्रॉन्ग है, स्पोर्ट्स के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफी स्ट्रॉन्ग है। तो भाई नीरज चोपड़ा को तो हर कोई जानता होगा, उन्होंने भी lpu से ही स्टडी किया हुआ है। और भाई स्विमिंग पूल है इनका खुद का, खुद का भाई इतना बड़ा क्रिकेट ग्राउंड भी है इनका। तो भाई lpu में स्पोर्ट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी बेनिफिट मिलता है, काफ़ी स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है स्पोर्ट्स वालों को। उसके लिए भी हम अलग डिटेल में वीडियो बना देंगे, अगर आपको चाहिए तो कमेंट में बता देना। थर्ड जो एडवांटेज आ जाती है वो आ जाती है कि भाई आपको lpu में एडमिशन मिल सकता है डायरेक्टली भी। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो, अगर आपका जेईई में अच्छा स्कोर नहीं आया तो आप lpu को कंसीडर कर सकते हो। फोर्थ जो एडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है इनका भाई कॉलेज का लाइफस्टाइल, हॉस्टल का लाइफस्टाइल। भाई हॉस्टल कॉलेज का लाइफस्टाइल काफ़ी अच्छा है, कुछ रेस्ट्रिक्शंस नहीं है भाई। हाँ जरूर लड़कियों के लिए भाई रेस्ट्रिक्शन है, वो हर कॉलेज में ही होती है और हॉस्टल में होता है, सात आठ बजे आपको अंदर जाना पड़ता है भाई, बट बॉयज़ के लिए जन्नत है, सब कुछ अवेलेबल है हॉस्टल में, तो मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हॉस्टल लाइफ बहुत अच्छी है lpu की। फिफ्थ जो एडवांटेज आ जाता है शॉपिंग मॉल। हाँ जी ये तो आपको पता ही होगा, lpu का खुद का शॉपिंग मॉल भी है कैंपस के अंदर। जो मन करता है भाई कपड़े वपड़े आप वहां से ले सकते हो, घूम सकते हो। बढ़िया गर्मी हो रही हो तो उस दिन एसी में जाके आप मॉल में भी जा सकते हो, एसी वेसी में घूम सकते हो। सिक्स्थ एडवांटेज आ जाता है डाइवर्स कल्चर। भाई जो lpu में स्टूडेंट्स है ये नहीं है पंजाब हरियाणा हिमाचल, भाई ऑल ओवर इंडिया से आते हैं, डाउन साउथ से भी आते हैं, ईस्ट से भी आते हैं, वेस्ट से भी आते हैं भाई। तो भाई अच्छा कल्चर है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग देखने को मिलेंगे, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स भी आपको देखने को मिलेंगे। तो भाई ऑल इन वन काफी अच्छा कल्चर है, काफी अच्छा क्राउड आता है lpu में स्टूडेंट्स का। सेवंथ एडवांटेज भाई फुली वाईफाई कैंपस है, हर जगह आपको वाईफाई मिल जाएगा lpu में देखने को, कहीं मर्जी आप इंटरनेट सर्व कर सकते हो, बढ़िया हाई स्पीड वाईफाई लगे हुए है, तो भाई वो भी कोई दिक्कत नहीं है इंटरनेट वाली भी। एट्थ जो एडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है फूड आउटलेट्स का। मतलब भाई एक से एक बढ़िया फूड आउटलेट्स है, आपको डोमिनोज मिल जाएगा, सीसीडी मिल जाएगा, खुद का इनका एक departmental store, departmental mall type है जहाँ पे सारी चीजें आपको मिल जाएगी खाने पीने की रिलेटेड।
और छोटे छोटे काफ़ी आउटलेट, मैगी पॉइंट, नेस्ले के आउटलेट, तो काफ़ी कुछ मिल जाएगा आपको lpu के अंदर देखने के लिए। भाई खाने की कोई दिक्कत नहीं है, मैस का खाना नहीं पसंद आ रहा है तो कैंपस के अंदर अंदर ही आपको बहुत ऑप्शन मिल जाएगा, आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो नेक्स्ट एडवांटेज आ जाती है वो आ जाती है भाई इंडोर गेम्स। काफ़ी सारी इंडोर गेम्स आपको देखने को मिल जाएगी। ये नहीं है कि भाई जो प्रोफेशनली खेलता है वही खेल सकता है, आपका मन करता है आप भी खेल सकते हो भाई। बॉलिंग आपको मिल जाएगी वहाँ पे देखने को। उसके बाद स्नूकर टेबल्स आपको मिल जाएगी यार lpu में देखने को, तो आप वहाँ भी जाके अपना टाइम पास कर सकते हो अगर फ्री हो तो। लास्ट जो एडवांटेज आ जाती है वो आ जाती है भाई इनकी प्लेसमेंट। प्लेसमेंट मतलब इनके जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स है हर कोर्स में, C S C, M B A में मैक्सिमम स्टूडेंट्स इनके प्लेस्ड हो जाते हैं। अभी lpu के कॉन्स की बात कर लेते हैं कि यार क्यों हमें lpu में एडमिशन नहीं लेना चाहिए। तो देखो फर्स्ट रीजन आ जाता है ना, वो आ जाता है भाई average return on investment. Return on investment उतना अच्छा नहीं है भाई। पंद्रह लाख रुपए आप अपनी सीएससी पे लगाते हो, पाँच लाख रुपए इनका एवरेज का पैकेज है, तो भाई आरओआई उतना अच्छा नहीं है as compare to another competitors. तो भाई जो सेकंड डिसएडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है हाई स्टूडेंट इनटेक। ये lpu का डिसएडवांटेज नहीं है, ये मैक्सिमम प्राइवेट यूनिवर्सिटी यही काम करती है भाई। स्टूडेंट जितने मर्जी ले लो, बाद में देखी जाएगी उन स्टूडेंट्स के साथ क्या होगा। तो हाई स्टूडेंट इनटेक की वजह से कंपटीशन ज़्यादा बढ़ जाता है, अच्छी प्लेसमेंट्स के लिए आपको टॉप स्टूडेंट्स में आना पड़ता है, तो ये एक डिसएडवांटेज है इनका। थर्ड जो इनका डिसएडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है बल्क प्लेसमेंट का। जैसा मैंने बताया कि भाई lpu ओवरऑल सारे बच्चे प्लेस्ड हो जाते हैं, बट वो बच्चे प्लेस्ड कैसे होते हैं भाई? वो ऐसा नहीं है कि भाई सारे ही एमएनसीज में बढ़ी जा रहा है, काफ़ी छोटी कंपनीज आती है, काफ़ी स्टार्टअप आ आते हैं जो कि भाई बल्क में बच्चों को ले जाते हैं, तभी करके lpu के मैक्सिमम स्टूडेंट्स प्लेस हो जाते हैं। जो टॉप की कंपनीज में प्लेस्ड होते हैं वो तो ट्वेंटी से थर्टी परसेंट स्टूडेंट्स ही होते हैं, जो उसके बाद बच जाते हैं स्टूडेंट उनको ये बल्क में किसी ना किसी कंपनी में प्लेसमेंट करवा देते हैं, इसलिए यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट प्लेस्ड हो जाते हैं। और जो लास्ट इनका डिसएडवांटेज आ जाता है वो आ जाता है भाई हाई फीस, फीस हाई है इनकी as compare to another competitors. अगर हम प्लेसमेंट भी देखें, अगर हम आरओआई भी देखें तो फीस काफी हाई है। तो ये बात हो गई lpu के प्रोज एंड कॉन्स की। अब आ जाता है कि भाई आप क्या ओपिनियन देते हो, आपका क्या कंक्लूजन है, lpu में एडमिशन लेना चाहिए हमें, लेना चाहिए तो क्यों, नहीं लेना चाहिए तो क्यों। तो देखो अभी आपके सामने मैंने सारे प्रोज एंड कॉन्स रख दिया, आपके भी मन में कुछ कुछ तो चल गया होगा lpu से रिलेटेड। अभी मैं उस चीज को थोड़ा और क्लियर कर देता हूँ। देखो अगर आपने जिंदगी जीनी है ना, अगर आपने भाई बढ़िया जिंदगी जीनी है, स्टूडेंट लाइफस्टाइल अच्छा रखना है, तो भाई lpu बढ़िया है। अगर आपके घर वालों पे खुला पैसा तो भाई जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, जिंदगी भी जी आओगे और एवरेज प्लेसमेंट भी ले आओगे। बट अगर आपके पास यार लिमिटेड पैसा है भाई, अगर आपने देख के किसी अच्छे कॉलेज में लगाना तो मैं आपको lpu सजेस्ट नहीं करूंगा, क्लियरली बोल रहा हूँ। तो आप भाई अपना जेई वगैरह की तैयारी करो, अच्छे कॉलेज में एडमिशन लो, एनआईटी में लो, आईआईटी में लो, ट्रिपल IT में लो, बट भाई lpu में नहीं, क्योंकि lpu में आपको प्लेसमेंट के लिए ऐसा नहीं है कि भाई अच्छी प्लेसमेंट नहीं होगी। डेफिनेटली अगर आप हार्डवर्क करोगे, अगर आप टॉप टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट्स में रहोगे तो आपकी डेफिनेटली अच्छी प्लेसमेंट के चांसेस है। बट भाई अगर आप एवरेज स्टूडेंट हो और अगर आपके पास उतने पैसे भी नहीं है, अगर आप सारी सेविंग्स लगा के अपनी lpu में आ रहे हो या अगर आप एजुकेशन लोन से लेने की सोच रहे हो तो भाई मत लेना lpu में एडमिशन। lpu में लाइफस्टाइल अच्छा है। हाँ भाई जिनके घर वालों पे अच्छा पैसा है, या जिन्होंने भाई ज़िंदगी भी जीनी है और प्लेसमेंट भी चाहिए, एवरेज एवरेज ठीक ठीक हो जाए, उनको अच्छी प्लेसमेंट से कोई मतलब नहीं है, तो भाई आप LPU में एडमिशन लो, मज़ेदार ज़िंदगी भी जी लोगे और प्लेसमेंट भी भाई लेके निकल ही जाओगे, ऐसी बात नहीं है। बाकी अगर आपको अच्छी प्लेसमेंट भी चाहिए, अगर आपको ज़िंदगी के मज़े भी करने और भाई प्लेसमेंट भी बढ़िया वाली चाहिए, तो भाई मेहनत डेफिनेटली आपको अच्छे वाली करनी पड़ेगी, टॉप टेन ट्वेंटी परसेंट स्टूडेंट्स में आना पड़ेगा। बाकी सारे पॉइंट्स आपके सामने, आप खुद जज कर सकते हो LPU किस लिए बढ़िया है किस लिए नहीं बढ़िया। तो ठीक है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, for whatsoever reason video informative लगी और थोड़ा सा भी डाउट क्लियर हो गया हो, तो भाई चैनल को Subscribe करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं अगली किसी बढ़िया वीडियो में। Till then bye bye, take care, have a nice day.